हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी? I hope आप सभी काफ़ी बढ़िया होंगे। स्वागत है एक बार फिर से MP Board Education के यूट्यूब चैनल पर। तो कल हमारा फिजिक्स का पेपर है, ओके। तो ऐसे में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने पहले ही प्रोवाइड कर दिए थे, अगर आपने नहीं देखे तो telegram Channel पर चले जाना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर एक चैप्टर के मिल जाएंगे, ओके। तो ये वीडियो में हम बात करेंगे अपने न्यूमेरिकल के ऊपर और साथ में कुछ ऑब्जेक्टिव के ऊपर, ठीक है। तो पहले कहाँ से स्टार्ट करें, पहले बात कर लेते हैं ऑब्जेक्टिव की। देखो यार, एमपी बोर्ड में क्या होता है, जो अपने मेन क्वेश्चंस होते हैं वो तो आ जाते हैं, जो भी प्रीवियस ईयर के पेपर वगैरह होते हैं वहाँ से हम निकाल सकते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। लेकिन ऑब्जेक्टिव की अगर हम बात करें तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट निकालना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि देखो ऑब्जेक्टिव में क्या होता है, एमपी बोर्ड में हर साल कुछ ना कुछ नया आता है। लेकिन आप क्या कर सकते हो ऑब्जेक्टिव के लिए, इस समय क्वेश्चन बैंक है हमारे पास, क्वेश्चन बैंक के सारे ऑब्जेक्टिव लगा लो। देखो पहले क्वेश्चन बैंक के लगाना, उसके बाद अगर आपके पास समय बचे तो आप क्या कर सकते हो, आप परीक्षा बोध और परीक्षा अध्ययन के लगा सकते हो। और अगर आपके पास इतना लगे कि यार इतना नहीं हो पाएगा तो पहले ऐसा कर लो, क्वेश्चन बैंक के सारे ऑब्जेक्टिव कर लो, उसके बाद मॉडल पेपर में जो ऑब्जेक्टिव दे रखे हैं वो कर लो, फिर परीक्षा अध्ययन के जो मॉडल पेपर्स हैं उसके कर लो। इस तरह से अगर आप करोगे तो आपके हो जाएंगे, ठीक है। तो ये रहेगा। और ऑब्जेक्टिव के पीछे मेरे हिसाब से तो ज़्यादा मत भागो, ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव जो होते हैं वो काफ़ी बार बाहर से ही आते हैं। चलिए तो अब हम बात करते हैं न्यूमेरिकल के ऊपर। तो न्यूमेरिकल में सबसे पहले तो चैप्टर देख लीजिए, किन किन चैप्टर से न्यूमेरिकल आते हैं। तो पहला चैप्टर आता है करंट इलेक्ट्रिसिटी, यहाँ से न्यूमेरिकल गारंटेड है कि आएगा, ओके। ये गारंटी मैं क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि प्रीवियस ईयर में काफ़ी बार आ चुके हैं यहाँ से न्यूमेरिकल, तो इसलिए करंट इलेक्ट्रिसिटी की मान के चलो कि न्यूमेरिकल यहाँ से आएगा ही आएगा। रे ऑप्टिक्स से भी चांसेस हैं और डुअल नेचर ऑफ लाइट से भी चांसेस हैं कि न्यूमेरिकल आ जाए। डुअल नेचर से काफ़ी कम चांसेस हैं क्योंकि दो नंबर का है, दो नंबर में आते हैं वैसे न्यूमेरिकल, लेकिन चांसेस काफ़ी कम है, लेकिन आने के चांस तो है, ओके। चलिए तो बात करते हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी की। तो सीरीज पैरेलल आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, उसके बाद पोटेंशियोमीटर अच्छे से पढ़ना है आपको, और ओम्स लॉ, ओम्स लॉ तो आपको पहले से आता होगा, तो इनके ऊपर कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना। और अभी थोड़ी देर में एक और वीडियो आने वाला है जहां पर आपको न्यूमेरिकल भी दिए जाएंगे, सारे न्यूमेरिकल आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, और ये जो न्यूमेरिकल रहेंगे उनके आंसर्स भी रहेंगे साथ में। तो देखो कितना भला कर दिया आप लोगों का हमने, तो एक लाइक कर दो यार इसी बहाने, ओके। तो अभी एक नया वीडियो आएगा फिजिक्स का, वहाँ पर हम सारे न्यूमेरिकल के ऊपर डिस्कशन करेंगे, आपको बता देंगे किस तरह से आपको करना है। यहाँ पर जो न्यूमेरिकल हमने ले रखे होंगे वो सारे टॉपिक वाइज ले रखे होंगे, ठीक है। तो आपको ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, सारे सॉल्यूशन भी आपको वहीं पर मिल जाएंगे। तो अगले वीडियो का आप लोग वेट कीजिएगा। बात करते हैं रे ऑप्टिक्स की। तो रे ऑप्टिक्स में इमेज फॉर्मेशन, फोकल लेंथ, इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं वही आते हैं, जो कि Class 10th के ऊपर भी यही आते हैं। तो Class 10th के जो लेवल होता है उसी लेवल के यहाँ से न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं हम लोग अगले टॉपिक की, तो वो है lens maker formula and power of lens. ये जो डेरिवेशन हमने कर रखे हैं ना, इनके आपको न्यूमेरिकल भी प्रैक्टिस करनी है, ओके। न्यूमेरिकल आपको यहाँ से देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं डुअल नेचर ऑफ लाइट की। तो डुअल नेचर ऑफ लाइट में आपको डी ब्रोगली इक्वेशन से न्यूमेरिकल देखने को मिल सकता है और कुछ फॉर्मूला बेस्ड न्यूमेरिकल आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, तो ये हो गई न्यूमेरिकल की बात। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है ना तो एक बार लाइक कर दिया करो यार आप लोग, क्योंकि जो पढ़ाई वाले वीडियो होते हैं ना उस पर लाइक काफ़ी कम आते हैं, और कमेंट तो कर ही दिया करो आप लोग। ओके चलो, तो ये रहेगा न्यूमेरिकल। अगले वीडियो का आप लोग वेट करो, तब तक के लिए पढ़ाई करिए। All the very best.